बात करने वाले हैं excel reality n infra limited के बारे में। दोस्तों वैसे तो ये IT sector की कंपनी है, लेकिन जैसे कि आपको पता है किसी भी सेक्टर की कंपनियाँ हो, बहुत सारी कंपनियाँ होती हैं, लेकिन उस सेक्टर की हर एक कंपनी आपको प्रॉफिट बना के दे ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, ठीक है। भले ही IT sector दोस्तों पिछले दो साल से मतलब 2020 से काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न बना के दिया था, लेकिन अभी एक साल से शेयर नहीं, मतलब IT sector चल ही नहीं रहा है। तो ये तो रहा दोस्तों IT sector की कहानी, लेकिन ये जो कंपनी है जिसमें मैं बात करने वाला हूँ, ये कंपनी तो कभी चली ही नहीं है, ठीक है। अब इस कंपनी ने दोस्तों अभी हाल ही में 2022 में ही, शायद पिछले महीने या फिर अक्टूबर, हाँ शायद पिछले महीने बोनस स्प्लिट और बोनस, नहीं, बोनस और स्प्लिट, स्टॉक स्प्लिट और स्टॉक बोनस का अनाउंसमेंट किया था, ठीक है, दिया है, मतलब कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है, दिया है कंपनी ने। सो उसका मार्केट में करेक्शन भी देखने को मिल चुका है इस शेयर में। लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं आप बोनस और स्प्लिट के चक्कर में आप इस शेयर में ट्रैप्ड हो गए हो, क्योंकि मुझे दोस्तों लग रहा है कि ये शेयर बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट या फिर बाइंग करने के लायक नहीं है दोस्तों। अगर आप फंसे हुए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है दोस्तों ये शेयर आपके लिए, या फिर आप बाय करने की सोच रहे हो तो गलती भी मत करना। वो क्यों दोस्तों, यहाँ पर हम देखेंगे कंपनी के कुछ फंडामेंटल्स, उसके बेस पर हम बाद में कंक्लूजन पर पहुंचेंगे कि हमें इस शेयर से क्यों दूर रहना है, नहीं तो बहुत बुरी तरीके से फंस सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपको बताया, यहाँ पे कंपनी के हम फंडामेंटल्स की बात करें, 42 करोड़ ओनली मार्केट कैप है कंपनी का। माइक्रो से भी माइक्रो कैप कंपनी है, बहुत छोटी कंपनी है, ठीक है। 0.30 का पैसे का शेयर है ये, आप देख पा रहे हो। R O C R O E company के माइनस में चल रहा है, फ्री कैश फ्लो कंपनी के माइनस में है, डेट कंपनी के पास 1.95 करोड़ का है, रिजर्व जो कंपनी के पास 228 करोड़ का है। तो हम ये कह सकते हैं कंपनी डेट फ्री है। यहाँ पर दोस्तों हम प्रमोटर्स की होल्डिंग देखें तो 47% की होल्डिंग है। As a penny share promoters की होल्डिंग ठीक है, अच्छी है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों अगर हम कंपनी के रिटर्न ऑन एसेट्स की बात करें तो कंपनी के पास जो एसेट्स है उनसे कोई भी रिटर्न बना के नहीं दे रही कंपनी। कंपनी के पास लाइबिलिटीज कम है, एसेट ज़्यादा है, लेकिन अच्छी बात है एसेट ज़्यादा है, लेकिन कंपनी एसेट से कोई भी रिटर्न बना के नहीं कर ले पा रही है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों कंपनी के पास कैश भी पड़ा हुआ है, कुछ 1.13 करोड़ का कैश भी पड़ा हुआ है। लास्ट सेवन की जो ग्रोथ की बात करें शेयर्स की तो वो माइनस ट्वेल्व परसेंट की है। तो कंपनी का जो यहाँ पर हम फंडामेंटल्स की बात करें, क्या खराबी है हमें यहाँ पर क्या नजर आ रही है, सबसे पहले हम इसके पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करें तो दोस्तों एक तो ये पेनी शेयर है, पेनी शेयर पॉजिटिव पॉइंट्स कैसे हो गया, ये पेनी शेयर रिटर्न्स के व्यू से अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छे खासे रिटर्न बना के देते हैं। दूसरा कंपनी डेट फ्री है। तीसरा प्रमोटर्स की होल्डिंग काफ़ी अच्छी है। चौथा कंपनी के पास कैश भी पड़ा हुआ है। अब हम नेगेटिव्स की बात करें तो कंपनी का सबसे बड़ा जो नेगेटिव पॉइंट है, कंपनी रिटर्न्स नहीं जनरेट कर पा रही है। क्या नहीं जनरेट कर पा रही है? शेयर्स इससे कंपनी की शेयर्स में ग्रोथ नहीं हो रही है और नेट प्रॉफिट भी कंपनी को नहीं हो पा रहा है।
सॉरी इसके लिए मैं सॉरी चाहूँगा, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, कोल्ड हो रखा है बहुत भयंकर वाला, शायद आपको मेरी आवाज़ भी लग रही होगी ऐसी, तो थोड़ी सी दिक्कत है, उसके लिए मैं आपसे सॉरी चाहूँगा दोस्तों अगर आपको डिस्टर्बेंस हो रहा हो तो। तो ठीक है, क्या करूँ अब, किसी भाई ने कमेंट्स किया था कि सर एक्सेल रेट के बारे में बताइए, तो वीडियो तो बनाना ही था। आप भी सर आप कमेंट्स करके पूछ सकते हो, अगर आपका कोई रिव्यू चाहते हो आप किसी कमेंट्स पे, तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स किया करो, ठीक है। और जिसके ज़्यादा मतलब चांसेस रहेंगे तो मैं उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। बाकी मैं आपको रिप्लाई भी देता हूँ कमेंट्स में, हर एक कमेंट्स पर तो वीडियो नहीं बना सकता। सो दोस्तों हम यहाँ पर बात कर रहे थे कंपनी के नेगेटिव नेगेटिव पॉइंट्स की। तो नेगेटिव पॉइंट्स यहाँ पर सबसे बड़ा ये है कि कंपनी की सेल्स में ग्रोथ नहीं हो पा रही है और कंपनी को नेट प्रॉफिट नहीं हो पा रहा है। दूसरा कंपनी जो है उसके बाद जो एसेट्स है उनसे कोई रिटर्न भी नहीं जनरेट कर पा रही है, ठीक है। हम यहाँ पर नीचे देखेंगे दोस्तों, आप देखोगे नीचे, देखो यहाँ पर आप देखोगे सितंबर 2019 से कंपनी की जो सेल्स ग्रोथ है 1.23 करोड़ से सितंबर 2022 में 2.31 करोड़ हो चुकी है। बीच में यहाँ पर आप देखोगे 5 करोड़ तक भी पहुंची थी, फिर जीरो हो गई, फिर 142, फिर 187, फिर 5.56, फिर कम हो गई। देखो ये तो सिलसिला चलता रहेगा इसमें, क्योंकि माइक्रो कैप कंपनी बहुत छोटी कंपनी है, ठीक है। छोटी कंपनियों में उतार चढ़ाव, ठीक है, कंसोलिडेशन, वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। तो यही एक वजह है, एक थोड़ी बहुत कंपनी को सेल्स होती भी है लेकिन कंपनी को प्रॉफिट नहीं हो पाता है। आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखोगे तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है, कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो कुछ भी नहीं है, ठीक है, बिल्कुल माइनस में है। और यहाँ पर हम दोस्तों नीचे और नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का प्रॉफिट हमेशा माइनस में ही चलता रहता है। देखो ये आप देख पा रहे हो हमेशा माइनस में, ठीक है। तो अभी आप शेयर, आपको इस शेयर से दूर रहना, ये कंपनी की बहुत बड़ी नेगेटिविटी है दोस्तों। यहाँ पे यहाँ पर शेयर कैपिटल भी कंपनी का बढ़ता ही जा रहा है 21.17 से। यहाँ पर आप देखोगे कंपनी का जो शेयर कैपिटल है इस क्वार्टर में 141 हो गया है दोस्तों। ये कंपनी का शेयर कैपिटल बढ़ना नहीं चाहिए, ठीक है। किसी भी स्टॉक में शेयर कैपिटल बढ़ना नहीं चाहिए। शेयर कैपिटल होता क्या है अगर आपको जानना है तो कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। वैसे तो मैं हमेशा बताते रहता हूँ, लेकिन फिर भी आप नहीं जानते हो तो एक बार कमेंट्स करके बताइएगा, मैं जरूर बताऊंगा आपको, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं कंपनी के डेप्टेड डेज की, तो डेप्टेड डेज भी कंपनी के बढ़ते ही जा रहे हैं। 1.27 से कंपनी के डेप्टेड डेज 318 हो गए हैं। ये भी एक बहुत बड़ी नेगेटिव पॉइंट होती है किसी भी कंपनी के लिए। और हम शेयर होल्डिंग की बात करें तो एफ आई वाले इस पर से माल बेच के निकल चुके हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये था कुछ इस कंपनी की कहानी। छोटी सी कंपनी है और वैसे तो डेट फ्री कंपनी है, प्रमोटर्स की होल्डिंग काफ़ी अच्छी है, लेकिन कंपनी ग्रोथेबल नहीं है, ठीक है। और क्योंकि पेनी शेयर है तो इसमें जो है ऑपरेटर्स का गेम तो चलता ही रहता है। तो अगर आपने स्टॉक या बोनस की वजह से इस शेयर में बाय किया था तो आपने बहुत बड़ी गलती की है ऐसा करके। वैसे तो पैनी शेयर है, अगर आपने मोटा पैसा नहीं लगाया हो तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने मोटा पैसा नहीं लगाया हो तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे शेयरों में तो केवल एक लर्निंग पर्पज़ के लिए हज़ार, दो हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये लगा दो बस, और उसके बाद देखते रहो, ट्रैक करते रहो कि शेयर का जो अब बिहेवियर है, चलने का क्या तरीका होता है, चार्ट कैसे होता है, चार्ट को एनालिसिस करते रहो, पढ़ते रहो, थोड़ा बहुत देखते रहो। लर्निंग पर्पज़ के लिए हम इन ऐसे शेयरों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। वैसे शेयर दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे साढ़े सात रुपये के आसपास था। बोनस और स्प्लिट के बाद ये शेयर आपको यहाँ पर इतना देखने को मिल रहा है। कंपनी ने जो बोनस और स्प्लिट दिया है दोस्तों सितंबर के महीने में ही दिया है, ठीक है, सितंबर के महीने में 2022 में ही। उसके बाद इसमें एक करेक्शन देखने को मिल रहा है। ऑल ओवर अगर हम बात करें तो कंपनी ने कोई भी रिटर्न बना के नहीं दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। यहाँ से देखोगे जिन लोगों ने लो पर बाय किया होगा इसको, यहाँ से उनका पैसा काफ़ी अच्छा खासा मल्टीप्लाई हो चुका होगा। लेकिन यहाँ पर आप देखोगे इस जगह के बाद से कंपनी में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली, लेकिन फिर अगेन जिन लोगों ने बॉटम पर बाय किया होगा उनको काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिला होगा, हज़ारों परसेंट का प्रॉफिट। पैनी शेयरों का बाय करने का सीधा फंडा मैं बता देता हूँ आपको। किसी भी पैनी शेयर में, चाहे कोई भी पैनी शेयर हो, ऐसे तो ये रूल हर के लिए, हर एक के लिए होता है, लेकिन अगर आपको किसी पैनी शेयर में पैसा लगाना हो और आपकी समझ में नहीं आ रहा हो हमें लगाना है कि नहीं लगाना है, तो हमेशा जब शेयर सबसे लोवेस्ट पॉइंट पर हो और 80-90% की गिरावट हो चुकी हो और बॉटम बना चुका हो, वहाँ पर बाय करो। देखो यहाँ पर बाय किया, बाय किया जिन लोगों ने पैसा बनाया, कंपनी ने बॉटम बनाया, ठीक है। यहाँ पर जिन लोगों ने पैसा लगाया होगा, अच्छा खासा पैसा बनाया उन लोगों ने बॉटम बनाया था, ठीक है। अगेन, अगेन दोस्तों यहाँ पर हम बात करें तो आपको क्लियरिटी दिख रही है दोस्तों, पाँच साल में कंपनी नब्बे परसेंट की गिरावट हो चुकी है, नब्बे परसेंट की गिरावट हो चुकी है। और जिन लोगों ने यहाँ पर बाय किया होगा, ठीक है, उनका पैसा काफ़ी अच्छा खासा मल्टीप्लाई हो चुका, काफ़ी अच्छा कंपनी ने रिटर्न बना के दे चुकी है, ठीक है, हज़ारों परसेंट का प्रॉफिट। अगेन दोस्तों क्योंकि कंपनी में कुछ अच्छा खासा नहीं चल रहा है तो अभी आप इस शेयर को <clears throat> bye करने से थोड़ा दूर रहें, अभी बाय मत करना, अभी इसमें और गिरावट देखने को मिल सकती है। जैसे कि आप देख पा रहे हो मैक्सिमम चार्ट, कंपनी जब अच्छा खासा रिटर्न बना के देती है तो उसमें काफ़ी अच्छी खासी गिरावट होती है, ठीक है। तो अभी इसमें बाय करने की अगर सोचो आप तो यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करो, यहाँ पर अभी इसने कोई ऐसा बॉटम नहीं बनाया है जिसमें आपको क्लियर दिखे कि हाँ शेयर गिरावट के बाद ऐसे बॉटम बना चुका है, ठीक है, ऐसे करके। तो अभी कंपनी में कोई ऐसी मेरे को, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों आपको बाय करने की कोई चांस नहीं दिख रहा है मेरे को, ठीक है। सो अभी आप इस शेयर से थोड़ा सा दूर रहें, अभी इस शेयर में और गिरावट हो सकती है। बाकी बाय करने का मेरा इसकी तरफ कोई रिकमेंडेशन ही नहीं है, क्योंकि ये शेयर ही बाय करने के लिए लायक नहीं है। फिर भी अगर आपका मन ललचा रहा है तो मन को कंट्रोल में रखो, फिर भी अगर आपका मन करे तो दोस्तों बहुत ही छोटा सा अमाउंट हज़ार पाँच सौ रुपये इसमें लगाना बस, और थोड़ा सा अभी और रुक के, ठीक है, क्योंकि अभी इसमें और गिरावट हो सकती है, या फिर कंपनी का नेक्स्ट क्वार्टर का रिजल्ट देख लो और अच्छा आता है तो बेटर रहेगा। बाकी कुछ जाना होना जाना नहीं है इन शेयरों में। क्या है एक्चुअली में आपको हज़ार पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये ही लगाने हैं। अब आप कहोगे कि सर हज़ार दो हज़ार रुपये में क्या हो जाएगा, तो सर आप मैं इसमें लाखों रुपये लगा दो तो आपका पैसा फंस जाएगा, ठीक है। तो आपका पैसा जीरो हो गया तो वहाँ पे कुछ मिलने वाला है नहीं, और आप इतना बड़ा अमाउंट खोगे तो वो बहुत ज़्यादा ख़राब रहेगा, मतलब आपके लिए रिस्की रहेगा। तो हज़ार दो रुपये लगाइए, अगर आपको हज़ार परसेंट का प्रॉफिट मिल गया तो हज़ार आपके दस सात तो हो जाएंगे कम से कम। अगर डूबता है तो डूब जाए पैसे। फिर भी मैं अगर आप ऑल ओवर अगर बात करूँ तो भाई मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ये शेयर बिल्कुल भी बाय के या योग्य नहीं है। ये शेयर तो वो हैं जिनमें आपको अपॉर्चुनिटी देख के बाय करनी है, जब सबसे लोवेस्ट पॉइंट पर मिले तब बाय करो, उसके बाद छोड़ दो उसको, ठीक है। तो वैसे तो ये शेयर अभी भी नाइन्टी परसेंट गिर चुका है, देखो वन ईयर की बात करते तो, सॉरी फाइव ईयर की बात करते हैं तो, ठीक है, नाइन्टी परसेंट गिर चुका है फाइव ईयर में। लेकिन वन ईयर की अगर हम बात करें, यहाँ पे वन ईयर की बात करें देखो तो देखो यहाँ से आप देखोगे इस जगह से कंपनी ने कितना रिटर्न बना के दिया है, दो हज़ार छियानवे परसेंट का रिटर्न। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कंपनी एक साल में अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे चुकी है ऑलरेडी। सो अभी इससे बिल्कुल भी बाइंग नहीं करनी है इसमें, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। हमारा तो केवल दो ही मोटिव होते हैं, एक तो आपको ऐसे मल्टीबैगर स्टॉक बताना जिसमें आपका पैसा कई गुना मल्टीप्लाई हो जाए, और आपको ऐसे शेयरों से बचाना जिसमें आपका पैसा जीरो हो सकता है, फंस सकते हो, ट्रैप्ड हो सकते हो, जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, ये उनमें से ही एक शेयर है। सो ठीक है दोस्तों, thanks for watching and subscribe now.